दोस्तों pocketly एप्लीकेशन में एक बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट आया है। अब आप pocketly एप्लीकेशन से विदाउट इनकम प्रूफ और अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय भी हो तो भी लोन ले सकते हो। हालांकि जिन लोगों को पता नहीं उन्हें यहाँ पर मैं बता दूं कि पहले pocketly एप्लीकेशन से सिर्फ स्टूडेंट और सैलरीड पर्सन ही लोन ले सकते थे, लेकिन अभी यहाँ पर एक ज़बरदस्त अपडेट आ चुका है। अब यहाँ पर सेल्फ एम्प्लॉय भी लोन ले सकते हैं। और pocketly application RBI register NBFC company है और यहाँ पर आप सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड की मदद से लोन ले सकते हो। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है फिर भी आपको एक कंपनी लोन प्रोवाइड कर देती है। तो एक जबरदस्त अपडेट आया है। अपडेट के बाद दोस्तों यहाँ पर इसका सारा इंटरफेस चेंज हो चुका है। तो अगर आप pocketly एप्लीकेशन से सिर्फ आधार कार्ड से लोन लेना चाहते हो तो इस वीडियो में दोस्तों मैं कंप्लीट डिटेल आपको बताने वाला हूँ और लाइव प्रूफ अप्लाई करके भी बताने वाला हूँ। तो ये वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक जरूर देख लो। सो Namskar Dosto, jaggu guan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो एक लाइक जरूर कर देना और अगर आप हमारे चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दो, जिससे हमारे हर आने वाले इसी तरह के नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों ये pocketly एप्लीकेशन प्ले स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगी, अन्यथा आपको डिस्क्रिप्शन में भी इस एप्लीकेशन की लिंक मिलेगी, वहां पर क्लिक करके भी आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन की रेटिंग की पहले बात करें तो 4.1 की रेटिंग है और 5 लाख से भी ज़्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन को डाउनलोड किया है। अब दोस्तों इस एप्लीकेशन का लुक पूरे तरीके से चेंज हो चुका है, इसकी एनबीएफसी भी प्रॉपर अब जोड़ी गई है और इसमें एक बड़ा चेंजेस आया है। पहले एक कंपनी स्टूडेंट और सिर्फ सैलरीड लोगों को ही लोन प्रोवाइड करती थी, लेकिन अभी सेल्फ एम्प्लॉय कैटेगरी में भी आप यहाँ से लोन ले सकते हो। यहाँ पर अगर अबाउट this app में जाके देखें तो यहाँ पर दोस्तों सबसे ऊपर ही बताया गया है कि यंग इंडिया इंडिविजुअल, चाहे आप सैलरीड हो, सेल्फ एम्प्लॉय हो या स्टूडेंट हो, किसी भी कैटेगरी में यहाँ से लोन ले सकते हो। ये कंपनी पूरे दस हजार रुपये की लिमिट प्रोवाइड करती है, जिसमें बीस रुपया से लेके एक सौ बीस रुपया तक प्रोसेसिंग फीस लगाई जाएगी। एक परसेंट से तीन परसेंट यानी कि बारह परसेंट से छत्तीस परसेंट तक इंटरेस्ट लगाया जाएगा और इकसठ दिन से एक सौ बीस दिन का टेन्योर मिलेगा। आप पूरे के पूरे एक सौ बीस दिन तक यहाँ पर लिमिट का यूज कर सकते हो। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि यहाँ पर अब तीन एनबीएफसी जुड़ी गई है। तीनों एनबीएफसी के इन्फॉर्मेशन भी यहाँ पर आप देख सकते हो, जिसमें से पहली एनबीएफसी है fair and technology India private limited, दूसरी है एनडीएक्स फाइनेंस प्राइवेट लिमिटेड और तीसरी है स्पील फाइनेंस कंपनी। ये तीनों एनबीएफसी दोस्तों इसके साथ जुड़ी गई है। ये तीनों एनबीएफसी का यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर पे दिया हुआ है, यहाँ पर एस सी एन नंबर है, वही इसका रजिस्ट्रेशन नंबर है। तो ये साबित करते हैं कि ये सारी एनबीएफसी जेन्युइन एनबीएफसी है और इसके थ्रू ही यहाँ पर लिमिट प्रोवाइड की जाती है। तो आप इस पर हंड्रेड परसेंट भरोसा कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर आपको जो भी लोन मिलेगी उसका एक छोटा सा एग्जाम्पल दिखाया है, उसे हम समझे तो अगर आपको यहाँ पर एक हज़ार रुपये के लोन छत्तीस परसेंट इंटरेस्ट पर पूरे साठ दिन के लिए मिलती है, तो एक हज़ार रुपये के लोन अगर आप छत्तीस परसेंट इंटरेस्ट पर लोगे तो साठ दिन के बाद आपको एक हज़ार नब्बे रुपया टोटल पे करना रहेगा। लेकिन इन्होंने दोस्तों यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस नहीं जोड़ी गई है, क्योंकि यहाँ पर प्रोसेसिंग फीस भी कुछ ना कुछ लगाई जाती है, तो वो यहाँ पर इन्होंने नहीं जोड़ी है। आपके लोन अमाउंट में से प्रोसेसिंग फीस कट के ही आपके बैंक अकाउंट में आता है, तो वो प्रोसेसिंग फीस इन्होंने यहाँ पर मेंशन नहीं की है, तो ये यहाँ पर लगाई जाती है।
और यहाँ पर नीचे साफ साफ बताया है कि अगर आप सेल्फ एम्प्लॉय हो या सैलरीड पर्सन, दोनों कैटेगरी में यहाँ पर आपको आसानी से लोन मिल जाती है। अब दोस्तों इसके फीचर देखें तो दस हज़ार रुपये की लोन यहाँ पर आप ले सकते हो। टाइम पर रिपेमेंट करने पर आपकी क्रेडिट लिमिट इंक्रीज होगी। यहाँ पर सिर्फ केवाईसी बेसिस पर लोन मिल जाती है। यहाँ पर आपको केवाईसी डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा और यहाँ पर आपको यूजर वेरिफिकेशन करना होगा। और रेफर एंड अर्न में यहाँ पर आपको पाँच सौ रुपया तक मिलेगा। उसके अलावा इसका परमिशन में देखें तो एक company camera, contact, location, microphone, telephone, SMS, storage और अदर में कुछ इतने प्रकार की परमिशन लेती है। तो एक कंपनी दोस्तों कॉन्टैक्ट की परमिशन लेती है। तो यहाँ पर अगर आप इस लिमिट का यूज़ करना चाहते हो तो आपको टाइम पर रिपेमेंट कर देना है, अन्यथा ऑब्वियसली दोस्तों एक कंपनी कॉन्टैक्ट की परमिशन लेती है तो हो सकता है कि एक कंपनी आपके कॉन्टैक्ट लिस्ट में कॉल करे। तो यहाँ पर अगर लिमिट का यूज़ करना है तो टाइम पर रिपेमेंट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर इनका कोई कॉन्टैक्ट सपोर्ट नहीं बताया हुआ है, तो अगर आपको यहाँ पर इस एप्लीकेशन में कोई क्वेरी आई है तो यहाँ पर आपको एक डेवलपर कॉन्टैक्ट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको ईमेल आईडी मिलेगी। इस ईमेल आईडी पर आप कंप्लेन कर सकते हो। अब दोस्तों यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करके आगे के प्रोसेस देखते हैं कि इस एप्लीकेशन में हमें लोन के लिए अप्लाई कैसे करना है। यहाँ पर दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप एक एक प्रोसेस देखनी है, क्योंकि यहाँ पर इसका इंटरफेस थोड़ा बहुत चेंज हो चुका है, तो हो सकता है आपको कुछ परेशानी आए। तो यहाँ पर इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो सबसे पहले हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमें अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और सिंपली प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो हमारे मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर हमें फिलअप करना है और फिर से प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो हमसे यहाँ पर दोस्तों कुछ परमिशन पूछी जाएगी। यहाँ पर कॉन्टैक्ट, लोकेशन और मैसेज की परमिशन पूछी जाती है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक एक करके इन परमिशन को इनेबल करना होगा और यहाँ पर इसको परमिशन देनी होगी अलाउ करके। तो यहाँ पर हम एक एक करके ये सारी परमिशन को अलाउ कर लेंगे। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर हम सारी परमिशन को अलाउ करेंगे तो हम पहुंच जाएंगे pocketly के होम पेज में। अब दोस्तों यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलेगा अपलोड मोर डॉक्यूमेंट्स, तो सिंपल उस पर क्लिक करना है। तो हमारे सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर हमें अपना यूजर वेरिफिकेशन कंप्लीट करना है, जिसमें हमें तीन स्टेप कंप्लीट करने होंगे। पहले स्टेप में दोस्तों यहाँ पर हमें आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन देनी होगी, दूसरे स्टेप में हमें पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन देनी होगी और तीसरे स्टेप में दोस्तों हमें यहाँ पर एक सेल्फी वीडियो अपलोड करना होगा। तो वो तीनों स्टेप कंप्लीट कैसे करना है वो हम एक एक करके देखते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पर आधार कार्ड की इन्फॉर्मेशन में यहाँ पर एड इन्फो पर क्लिक करना है। तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर दोस्तों हमसे कुछ आधार कार्ड की बेसिक इन्फॉर्मेशन पूछी जाएगी, जैसे कि हमारा आधार कार्ड नंबर, हमारा नाम, हमारा फादर का नाम, मदर का नाम, एड्रेस, ये सब सारा कुछ यहाँ पर पूछा जाएगा। तो ये सारा कुछ फिल करना है और सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आपका यहाँ पर एड इन्फॉर्मेशन वाला स्टेट कंप्लीट हो जाएगा, जो आप यहाँ पर देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपलोड फोटो पर क्लिक करना है। तो आपके सामने यहाँ पर कैमरा ओपन होगा। यहाँ पर दोस्तों आपको आधार कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड करना है। और जैसे ही यहाँ पर आप फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड कर लोगे तो आपका फोटो भी यहाँ पर सक्सेसफुली कंप्लीट ऐड हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर सिंपली नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो नेक्स्ट दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर अब आपको पैन कार्ड की इन्फॉर्मेशन देनी है। अब दोस्तों यहाँ पर मैंने शुरुआत में बताया था कि यहाँ पर आप सिर्फ आधार कार्ड से ही लोन ले सकते हो, लेकिन यहाँ पर पैन कार्ड की डिटेल पूछी जाती है। लेकिन don't worry दोस्तों, अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो, अन्यथा पैन कार्ड है तो यहाँ पर अपलोड करोगे तो आपको लोन मिलने का चांस बढ़ जाता है।
तो यहाँ पर इसे स्किप करने के लिए यहाँ पर अपलोड और स्किप का ऑप्शन दिखा है, उस पर आपको क्लिक करना है। तो आपके सामने कैमरा ओपन होगा। अब दोस्तों यहाँ पर अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आपको यहाँ पर पैन कार्ड का फ्रंट फोटो और बैक फोटो अपलोड कर देना है। अगर आपके पास पैन कार्ड नहीं है तो नीचे यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा skip uploading PAN card photos. तो सिंपल यहाँ पर इस बॉक्स पर टिक कर देना है। जैसे इस बॉक्स पर टिक करोगे कुछ ऑप्शन ओपन होगा जिसमें यहाँ पर बताया गया है कि अगर आप यहाँ पर पैन कार्ड अपलोड नहीं करोगे तो हो सकता है आपको यहाँ पर क्रेडिट लिमिट ना मिले। तो मैं यहाँ पर दोस्तों सजेस्ट करूंगा कि अगर आपके पास पैन कार्ड है तो ज़रूर अपलोड करें, अन्यथा दोस्तों यहाँ पर आपको I understand skip it पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही दोस्तों पैन कार्ड का फोटो आप स्किप करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा, जिसमें दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर बताया गया है कि आपके पास कोई टैक्स का एसेट है, यानी कि I T R वगैरह आप कुछ पे करते हो, अगर करते हो तो यस करना है, अन्यथा नो करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको सिग्नेचर का ऑप्शन दिखेगा, इस पर यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपके सामने एक ब्लैंक पेपर आ जाएगा जिसमें आपको एक सिग्नेचर करनी है और यहाँ पर कंफर्म करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको वेरीफाई फॉर्म 16 का ऑप्शन दिखेगा, जिस पर यहाँ पर आपको वेरीफाई पर क्लिक करना है। तो आपके सामने एक फॉर्म 16 ओपन होगा, तो ये फॉर्म 16 को एक बार अच्छे से पढ़ लेना है और यहाँ पर कंफर्म पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपली दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक सेल्फी वीडियो अपलोड करना है। सेल्फी वीडियो अपलोड करने के लिए यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन बताया गया है कि आपको कैमरा के सामने आ जाना है और अपने हाथ में आधार कार्ड पकड़ के रखना है और नीचे यहाँ पर बताया है कि आपको हेलो बोलना है, उसके बाद आपको अपना नेम बोलना है, उसके बाद यहाँ पर डेट बताई हुई है वो डेट को आपको यहाँ पर बोलना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दो इंस्ट्रक्शन और बताया है, जिसमें पहले इंस्ट्रक्शन में आपको बोलना है कि I am applying for loan on Pocketly और दूसरे स्टेप में बोलना है कि I promise to pay the loan of Pocketly. इस तरीके से बोलते हुए आपको एक यहाँ पर सेल्फी वीडियो अपलोड करना है। तो सेल्फी वीडियो अपलोड करने के लिए यहाँ पर अपलोड वीडियो का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आप क्लिक करोगे तो सबसे पहले आपसे यहाँ पर माइक की परमिशन पूछी जाएगी और आपके सामने कैमरा ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों कैमरा में यहाँ पर आपको देख सकते हो फिर से यहाँ पर इंस्ट्रक्शन आ गया है, उसे आपको फॉलो करते हुए यहाँ पर आपको एक वीडियो बना लेना है और यहाँ पर सिंपली अपलोड कर देना है। जैसे ही दोस्तों यहाँ पर वीडियो अपलोड करोगे तो यहाँ पर आपका सेल्फी वीडियो कंप्लीट सक्सेसफुली हो जाएगा। अब सिंपली यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है। जैसे ही नेक्स्ट करोगे तो आपकी सारी डिटेल वेरीफाई में जाएगी और विद इन चौबीस घंटे के अंदर आपको यहाँ पर पता चल जाएगा कि आप यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल है या नहीं। अगर आप एलिजिबल हो तो आपको कितनी लोन मिलती है, कितने समय के लिए मिलती है, उस पर कितना चार्ज लगाया जाएगा, वो सारा कुछ दोस्तों आपको यहाँ पर बता दिया जाएगा। अगर आप यहाँ पर लोन लेने के लिए एलिजिबल नहीं होगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा और आपका लोन रिजेक्ट हो जाएगा। तो आप इस तरीके से दोस्तों pocketly में लोन के लिए अप्लाई कर सकते हो। अब तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो like, share, comment and subscribe करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।